नेक्स्ट क्वेश्चन है the ratio of money, पैसों का जो रेशियो है with Ram and Gopal is seven ratio seventeen, ठीक है। तो Ram और Gopal का जो रेशियो है वो कितना है, seven ratio seventeen, and that with Gopal and Krishan is seven ratio seventeen. Gopal और Krishan का रेशियो क्या है, सेवन रेशियो सेवनटीन, ठीक है। If Ram has rupees four ninety, Krishan has, Krishan के पास कितने हैं। अब देखिए ये जो स्टेटमेंट है इसके ऊपर काम करने से पहले हम यहाँ तक चेक करते हैं। देखिए Ram और Gopal का रेशियो क्या है, सात और सत्रह, Gopal और Krishan का सात और सत्रह। ओवरऑल तीनों का रेशियो कैसे निकालते हैं, कैसे निकालेंगे, इन दो नंबर की गुना कर दीजिए। सत्रह को सात से गुना करूंगा तो एक सौ उन्नीस आएगा। फिर Ram का रेशियो कैसे आएगा, देखिए तो Gopal का आया है, Ram का रेशियो आएगा, इन दोनों की गुना कर दीजिए तो सात की सात के साथ करूंगा उनचास। और अगर Krishan का रेशियो चाहिए आपको, Krishan के लिए वैल्यू, तो सत्रह को सत्रह से गुना करना पड़ेगा। देखिए बीच वाले के लिए ये दो, बीच वाले की गुना, Ram के लिए ये गुना, Krishan के लिए ये, ठीक है ना। अगर आपने रेशियो का चैप्टर पढ़ लिया है तो आपको ये चीज़ें आती होगी, ठीक है ना। तो सत्रह का स्क्वायर कितना होता है, टू एटी नाइन, राइट। अब Ram के पास शेयर कितना है उनचास, Gopal के पास एक सौ उन्नीस और Krishan के पास टू एटी नाइन, ठीक है। अब वो क्या बोल रहा है, if Ram has rupees four nineteen, Ram का वैसे रेशियो क्या है फोर्टी नाइन यूनिट, वो किसके इक्वल है चार सौ नब्बे रुपये के। तो एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी दस रुपये, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू अगर दस है तो वो पूछ रहा है Krishan के पास कितने रुपए हैं, तो Krishan के पास है दो सौ नवासी यूनिट, तो दस से गुना कर दीजिए अट्ठाईस सौ नब्बे रुपये, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो ए है वो हमारा सही आंसर है।